Hello guys, welcome to my YouTube channel Extreme Ritik. इस वीडियो में हम आपको बताएंगे PhonePe share market application में आप trading कैसे करेंगे। Okay, so first of all अगर आप trading सीखना चाहते हैं, stock market सीखना चाहते हैं, तो आप हमारा ये WhatsApp चैनल फॉलो कर सकते हैं। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। ठीक है, अब सिंपल हम इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे। trading आपको किस में करना है, लाइक अगर आपको trading करना है स्टॉक्स में, फ्यूचर एंड ऑप्शंस में। फॉर एग्जांपल मैं सोच रहा हूँ कि मैं, मैं एफ एन ओ में मैं trading करना चाहता हूँ। ठीक है, तो इंडेक्स ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा है, कंपनी नेम आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे निफ्टी फिफ्टी, बैंक निफ्टी हो गया आपका। सेकंड स्टॉक्स के ऑप्शन आप करना चाहते हैं तो आप उसमें trading कर सकते हैं। जैसे कि मैं स्टॉक्स में भी करके आपको बताता हूँ और इंडेक्स में भी करके आपको बताता हूँ। ओके, जैसे कि स्टॉक्स के ऑप्शन में मैं करता हूँ, फॉर एग्जांपल मैं करता हूँ इन्फोसिस में trading. ओके, अब यहाँ पे इन्फोसिस पे मैं क्लिक करूँगा, यहाँ से मैं इसका चार्ट देख सकता हूँ। ठीक है, जितना भी फैक्टर एनालिसिस होता है, जो भी, भी टेक्निकल एनालिसिस करना रहता है वो वहाँ पे मैं कर लूँगा। Then जैसे अब मैं सोच रहा हूँ यहाँ पे कि मैं इन्फोसिस को बाई करना चाहता हूँ, मुझे लग रहा है कि एक हज़ार आठ सौ तिरानवे जो इसका प्राइस चल रहा है ये दो हज़ार रुपये तक जाएगा, तो मैं सोचता हूँ इसको बाई करने का, तो मैं इस पर क्लिक करूँगा। हंड्रेड क्वान्टिटी मैं सोच रहा हूँ इसकी बाई करने की, तो मैंने हंड्रेड क्वान्टिटी डाल लिया। ऑर्डर टाइप में मैं कर दूँगा इसे लाइक कि जिस प्राइस में अभी चल रहा है उसी प्राइस में मैं ये बाय हो जाए। ओके, एंड सेकंड रहेगा इंट्राडे। अगर मुझे करना रहेगा तो इंट्राडे में मुझे काफ़ी अच्छा मार्जिन मिलेगा। अगर मैं इसे डिलीवरी में लेता हूँ तो मेरे को सौ क्वांटिटी अगर लेना रहेगा तो एक लाख निन्यानवे हज़ार रुपये लग रहा है, बट अगर मैं इसको करना चाहता हूँ इंट्राडे में तो सिर्फ मुझे पचास हज़ार देना पड़ेगा। ओके, तो इंट्राडे में काफ़ी अच्छा मुझे मार्जिन यहाँ पे मिल जाएगा। तो मैं सोच रहा हूँ कि इंट्राडे में करना चाहता हूँ इस स्टॉक को, तो सिंपल इंट्राडे सेलेक्ट कर लिया, अपने क्वान्टिटी डाल लिया, मार्केट प्राइस मैंने डाल लिया, प्लेस ऑर्डर पे मैं क्लिक करूँगा और यहाँ से मेरा ऑर्डर जो एक्सिक्यूट यहाँ पे हो जाएगा। सेकंड, ये मैंने आपको स्टॉक के ऑप्शंस में बताया trading करना। अगर आपको इंडेक्स में करना, लाइक आप लोगों ने सुना होगा ना, निफ्टी में ट्रेड करते हैं, बैंक निफ्टी में ट्रेड करते, तो जैसे मैं अगर निफ्टी फिफ्टी में करना चाहता हूँ तो निफ्टी फिफ्टी में मैं क्लिक करूँगा, डायरेक्ट आपकी पूरी ऑप्शन चेन यहाँ पे ओपन हो जाती है। सबसे पहले मैं निफ्टी फिफ्टी को यहाँ पे देख लेता हूँ चार्ट के माध्यम से कि इसमें क्या चल रहा है। तो यहाँ पे भी मैं सोच रहा हूँ कि यहाँ पे मैं पुट साइड में ट्रेड लेना चाहता हूँ, तो सिंपल मैं क्या करूँगा, ऑप्शन चेन में जाता हूँ और राइट में आपको पुट के ऑप्शन मिलते हैं, ओके, लेफ्ट में आपके कॉल के ऑप्शन मिलते हैं। तो मैं इन द मनी कोई भी प्रीमियम लेना चाहता हूँ, जैसे कि पच्चीस हज़ार दो सौ पचास का जो प्रीमियम है उसका एक सौ छियालीस रुपये प्राइस चल रहा है, तो पच्चीस ढाई सौ मैं सर्च कर लूँगा, ढाई सौ, ये हो गया पुट ऑप्शन। ठीक है, एंड ये मैंने क्लियरिफाई कर लिया कि इस प्रीमियम में मुझे काम करना है, बाय पे मैं क्लिक करूँगा।
इंट्राडे करना है, ओवरनाइट ले जाना है, वो आप लोग देख लीजिएगा, किस प्राइस में लेना है वो आप लोग देख लीजिएगा। एंड फिलहाल मैं मार्केट ऑर्डर पे ही से लेना चाहता हूँ। और निफ्टी फिफ्टी में आपको पता होगा एक लॉट में आपको twenty four twenty five quantities होती है। ओके, तो मैं इसकी दस क्वान्टिटी सोच रहा हूँ, सौ क्वान्टिटी लेना चाहता हूँ। प्लेस ऑर्डर पे क्लिक करूँगा और यहाँ से मैं इससे ले लूँगा। ओके, एंड यहाँ पे ना थोड़ा सा एक कन्फ्यूज़ वाला बात है कि जैसे मैंने निफ्टी फिफ्टी पे क्लिक किया और ऑप्शन चेन पे डायरेक्ट मैं प्रीमियम पे क्लिक कर सकता हूँ क्या? मुझे सर्च करने की भी ज़रूरत नहीं। ओके, तो काफ़ी टाइम से मैं क्या सर्च ही कर रहा था, बट अगर ऑप्शन चेन पे आप डायरेक्ट क्लिक करेंगे तो आपको वो प्रीमियम भी देखने को मिलेगा। ओके, बाय ऑर्डर्स आप लोग देख सकते हो कितने लगे इसमें, सेल ऑर्डर्स आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। तो आजकल जितने भी ब्रोकर आ रहे हैं ना, लाइक आप देखिए इसी को देख लीजिए, यहाँ पे आप प्राइस एक्शन को कितने आसान तरीके समझ सकते हैं कि सिक्स डे के बाद इसकी एक्सपायरी है। ओके, सेकेंड आपका जो इस प्रीमियम में बाय ऑर्डर्स कितने परसेंट लगे हैं, सेल ऑर्डर्स कितने परसेंट लगे, तो इससे हम काफ़ी अच्छे तरीके से ना मार्केट में प्राइस एक्शन समझ सकते हैं। ओके, सो कैसे trading करते हैं वो मैंने आपको बता दिया। trading आप लोग सीखना चाहते हैं तो आप हमारा WhatsApp चैनल फॉलो कर सकते हैं, लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।